नमस्कार हमारे यूट्यू टर्नल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है और जैसा कि अभी मैं अपना घर में हूँ और कोई भी कमपोश का बात नहीं किया जाएगा आज आप लोगों को एक नया रेशिपी के बारे में बदाने जा रहा हूं जो मैं खुद बनाऊंगा और वो है सुझी का हलुआ अलग रूप से जो जिनको भी मैंने खिलाया हूं वो सभी को पसंद आया है तो आप भी प्रोसेस देखे किस तरस मैं बनाता हूं और आप लोग और एक जैसा वीडियो देखना अच्छी बात नहीं है चले आपको ले जाते हैं अपने कोकिंग में तो यह है हमारा कढ़ाई यह गरम हो चुका है सुझी अभी मैं जो बना रहा हूं वह सिद दो बैक्तिव के लिए हैं जादा मनाता हूं नहीं है सिद दो बैक्तिव बना और मैं यहां पर बीना घी का भूंज रहा हूं यह देखें बास काफी है दो वेक्तिव के लिए लो से थोड़ ज्यादा और हाई से थोड़ा कम यह मैं भूंज रहा हूं तो यहां पर आप देख रहे हैं हलकालगा भूरा होना शुरू हो गया है बस यहीं तो मैं चाता हू इलैक्षी को फूट लेता हूं इसो चलाते रहना है अब आज को लो कर दीजिए गरम हो चुका है यह भूंजा भीरा अच्छा से मिलाएगा अब पानी मिक्स करेंगे अपनी मिक्स किया हूं अब यह ऐसा रंगा गया है अब इसमें हम अपना यह देखे लाची चला गया यह बदाम का इसको क्या बोलते है बदाम फ्रूट सर्वत यह है केसरिया का ग्रेश कंपनी का है बहुत अच्छा है और इसको मैं लिक्स करता हूं एक अलग तरह का स्वाद अद्ला ने लिए तो आप लोग उसको जुरूब मिक्स कीजिएगा बहुत अच्छा स्वादा आता है यह अभी बन रहा है इलाची डाल चुके है यह पाली डाली है अच्छो सीजना इसको फूलने के लिए छोड़ना है थोड़ा सा तेज कर देता हूं और इसी वक्त हमको चीनी मिक्स करना ह है तो आप अपने कमेंड में जुरूब बताए कि आपको यदि जब मन का कुछ करना होता तो आप क्या करना चाहते हैं यह हल्वा जिसको जिसको भी मैंने खिलाया हूं बहुत सब को अच्छा भी लगा है और सभी को पसंद भी आया है यह अलग तरह का टेस्ट है अलग तर कि आये लगबग लगबग तैयार हो चुका है तो यह लगबग लबग सुक चुका है तो इस समय आपको घी डालना है अधिया है कि यह हल्वा तयार हो गया है और इसको मैं एक कटवारी में निकालता हूं में तो यह है हल्वा तैयार हो चुका है और अब मैं अपने मा के पास आया हूँ और आज का संडे के दिन है तो भॉट थोड़ा सा चिल करना होता है तो चिल करने में क्या कर सकते हैं कुछ बनाई है और सब के साथ मिलके बाटके ख़ाई एक देखते हैं माता जी यह हलवा के तेस कैसा होता है अपना रिव्यू बताएगी है न ममा मैं बहुत बार बना चुका हूं लेकिन यह जो मोमेंट है इसको मैं इस्टोर करना चाहता हूं मैं भी खाक पर दिख लेता हूं मम्मी तो हमेसा हाँ बोलती रहती है बहुत देश्ट है इसमें फर्सक्लास के सरो हल्वा कि अभी न मम्मी तो है दुब